निधि से धीर हो, वीर बने गंभीर। पूर्ण तैर कर पालिया, भव सागर का तीर। अधीर हूँ मुझे धीर दो, सहन करूँ सब पीर। चीर चीर कर चिर लखूं, अंतर की तस्वीर। परम पूज्य आचार्य भगवंत गुरुदेव श्री विद्यासागर जी मुनि महाराज की, 1008 श्री अजितनाथ भगवान की, समस्त मुनि संघ की। युवराज थे और ऐसा नियम लेके रख लिया था कि अष्टमी और चतुर्दशी को शमशान में जाकर के सामायिक किया करते थे। आप लोगों तो कभी सामायिक के लिए घर में भी मन नहीं लगता होगा, लेकिन जैन दर्शन में शावक इतना ज़बरदस्त था कि घूमने फिरने के लिए लोग गार्डन में जाते थे, लेकिन वो सामायिक करने के निमित्त से शमशान में जा कर के, क्योंकि शमशान की शांति बड़ी ज़बरदस्त हुआ करती है, कोई दूर दूर तक कुछ नहीं रहता, दो चार कुत्ते बिल्ली दिख जाएं तो दिख जाएं, आदमी तो 50 मीटर दूर से ही निकल जाता है, भैया शमशान है। लेकिन उन युवराज की आदत थी शमशान में जाकर के सामायिक करने की। अष्टमी का दिन सामायिक में बैठे हुए थे, पीछे से एक चोर आया और चोर आकर के महाराज युवराज के सामने जो है वो एक चमकता हुआ मणि का हार छोड़ गया। पीछे से सैनिक दौड़ रहे थे क्योंकि चोर दिखाई नहीं दे रहा था, सिर्फ हार का गमन दिखाई दे रहा था। अष्टमी के दिन सिर्फ ये दिख रहा था कि हार यहां से उड़ता हुआ उड़ता हुआ उड़ता हुआ जा रहा है।
और उस हार के पीछे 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 अनेकों सैनिक लगे थे। महाराज ने भी आज्ञा दे दी थी, चोर पकड़ में आ जाए तो सीधे हमारे पास लेकर के चले आना। हार मिला शमशान में युवराज के सामने। सैनिकों ने युवराज का चेहरा देखा, देख करके कांप गए। हार उठा करके ले आए, उठा करके हार ला करके महाराज को दिया और महाराज से कहते हैं, चोर को उठाना हमारे बस की बात नहीं है। महाराज ने पूछा कि चोर जब तुम हार ले आए तो चोर को लाने में आपत्ति क्या थी? बोला, नहीं महाराज, चोर चोर को तो हम कुछ कह ही नहीं सकते, क्योंकि चोर सामान्य नहीं है। चोर कौन है? महाराज अभयदान मिले तो कहें। महाराज कहते हैं, कुछ नहीं होगा, बताओ चोरी किसने की है? हाथ जोड़ करके सैनिकों ने कहा, आपके ही पुत्र ने शमशान घाट में पुत्र बैठे हुए थे और उनके सामने ये समक्ष हार रखा था, चोरी आपके पुत्र ने ही की है। महाराज अभय कुमार को, अभय कुमार को लगा कि मेरा बच्चा होकर के चोरी करे हो नहीं सकता, लेकिन महाराज ने आज्ञा पहले से दे दी थी, कोई भी हो उसको फांसी पर लटका दिया जाए। हमारी महारानी चेलना का हार लेकर के कोई भागा तो भागा कैसे, और पुत्र ही भागा तो पुत्र को भी फांसी पर चढ़ा दिया जाए। आज्ञा सुनकर के जितने भी सिपाही थे सब कांप गए। कांपने के बाद बार बार बस एक ही बात, युवराज हैं, युवराज को कैसे फांसी में चढ़ा दें। महाराज ने कह दिया, आज्ञा का तुरंत पालन हो। सबसे पहले महाराज वारी युवराज अभय महाराज अभय कुमार ने कहा, युवराज वारीषेण को सीधे सीधे फांसी पर चढ़ा दो। जल्लाद बुलाए, जल्लाद बुला करके स्थान तक लेकर के गए, फांसी लगाई, काला कपड़ा पहनाया। वारीषेण थोड़ा भी विचलित नहीं हुए, विरोध भी नहीं किया, लड़ने की बात ही नहीं रही, जबकि वारीषेण की भुजाओं में बहुत दम थी। बस एक ही सूत्र था वारीषेण का कि छोटी छोटी लड़ाइयां नहीं लड़नी है, छोटी छोटी लड़ाइयों में अपनी ऊर्जा बर्बाद नहीं करनी है, छोटी छोटी लड़ाइयों में लड़ करके हमको अपना दिमाग खराब नहीं करना है।
वारिषेण का यह जो सूत्र था ये बड़ा जबरदस्त था। हम अपने घरों में जब रहते हैं, छोटी-छोटी चीजों में बड़ा-बड़ा दिमाग खराब करते हैं। दुनिया भर की चीजें हैं दिमाग खराब करने के लिए। किस बात में दिमाग खराब कर दिया? ये समय पे सो के नहीं उठती है, ये समय पे चाय बना के नहीं देती है, ये नमक ज़्यादा डाल देती है, ये हमारे कपड़े धो करके नहीं रखती है, इससे कुछ भी काम कहो ढंग से नहीं करती है। छोटी-छोटी बातों पे आज भारतीय संविधान के अंदर न्यायालयों में जाकर के देखिएगा तो 98% जितने विवाद हैं इन छोटी-छोटी बातों से भरे हुए हैं और न्यायालय की और न्याय की पूरी भूमिका, भंगिमा, पूरी गरिमा नष्ट होती चली जा रही है। उसने हमको बे कह दिया था, इसलिए हमने कोर्ट केस कर दिया। इसने हमको सबके सामने पति ने पत्नी को जलील कर दिया, पत्नी ने दहेज प्रकरण का केस फंसा दिया। लड़ते रहेंगे, अब देख लेंगे तुमको। गुंडागर्दी दिमाग में हावी है। किस बात को लेकर के? छोटी-छोटी बात को लेकर के, छोटी, जिसको आप लोग अपनी भाषा में जो बात कहते हैं वो म-, मेरे मुंह से कहना मुझे अच्छा नहीं लगता, लेकिन छोटी-छोटी बातों पे झगड़ा, विवाद, पहले कमरे में, फिर घर में, फिर मोहल्ले में, फिर न्यायालय में। उसके बाद तीस-तीस साल की जवान जवान बेटियां हैं बंधुओं, और कोर्ट केस लगा करके अपनी आगे की 40 साल नहीं देखती, अहंकार को पोषित करती हैं। और नागिन है उनकी वो माएँ जो अपनी बेटी को लड़ने के लिए प्रेरणा देती हैं। मतलब कुमाता अगर देखना है तो लड़की की माँ को देखिएगा जो लड़की को बार-बार प्रेरणा देती इस बात का, तुम तो लड़ो चाहे कछु हो जाए, हम हैं, हम तुम्हारा साथ देंगे जिंदगी भर। अरे खुद का शरीर तो चलता नहीं है, अपने इस छोटे से दिमाग से बच्ची की जिंदगी और बर्बाद कर दी। थोड़ा झुकना सिखाया होता तो जिंदगी में दो चार फूल खिल गए होते, लेकिन झुकना ना सिखा करके अपनी ही बच्ची को पहले दिन से कान में विष घोला जाता है। गुरुदेव ने एक बार बड़ा गजब का कहा, गुरुदेव बोले, आंख में तो फिर भी पलके हैं महाराज, आंख को बंद कर लोगे कान में कोई पलक और कोई गेट नहीं लगा रहता। ना चाह करके भी कान से बहुत सारी आवाजें दिमाग के अंदर चली जाती हैं। दुनिया भर में घरों के अंदर देखिएगा, आपके मोहल्ले में कोई मिल जाएगी महिला, महिला होगी, पति होगा, 2 3 4 जवान बेटियां होंगी, एक का कोर्ट केस चल रहा होगा, कोई किसी के साथ भग गई होगी, कोई किसी के साथ घूम पर के 8-10 दिन के लौट करके आ गई होगी, और उसमें भी एक आध की शादी हुई और वो भी घर में आकर के बैठ गई, उसको भी माँ दिमाग देती है, तुम तो केस लड़ो, जो होगा अपन देख लेंगे। हजारों विवाद हैं, हजारों छोटी-छोटी बातों में लड़ना खूब सीखा है तुमने, क्योंकि बड़ा कोई काम है ही नहीं।
महाराज, कोई पुरुषार्थ करने के लिए कोई ना किसी ने समझाया, ना कभी समझे, छोटी बात को जिंदगी का इश्यू बना लिया। अब सब्जी के लिए कोई लड़ता है घर के अंदर, कोई छोटी सी प्रॉपर्टी के लिए लड़ता है, पंद्रह फीट का मकान है, साढ़े सात फीट का हमको चाहिए। किसी का पति मर गया तो लोगों को फिर उसकी प्रॉपर्टी चाहिए। घर के अंदर भी बड़े झगड़े हैं, अर्थी बाद में उठेगी, पहले प्रॉपर्टी का सोना चांदी हीरा मोती निकाल करके लोग अपने अपने घरों में रख लेते हैं। बोले उसका जो होगा तो होगा, अपना क्या होगा। कभी चिंता नहीं करी। वैधव्य को प्राप्त महिला वो कैसा जीवन जिएगी, अरे वो तो बहुत अच्छा है, उसका तो कुछ भी हो जाएगा। छोटी छोटी बातों में अहंकार, छोटी छोटी बातों की लड़ाई हमारे व्यक्तिगत जीवन का अंग बन गई बंधु। महाराज वारिषेण को, युवराज थे वो वारिषेण, जब बताया गया कि आपको फांसी दी जानी है चोरी के अपराध पे, चूं चां चपट तक नहीं करी, बस एक ही बात सोचते रहे कि कैसे क्या करें हम, क्या हम दिमाग चलाएं कि किसी भी तरीके से ये चीज खत्म हो जाए। वारिषेण को लगा विवाद करना व्यर्थ है, फांसी में चढ़ के देखते हैं। और फांसी के फंदे तक वारिषेण महाराज युवराज पहुंच गए। कसाई ने काला कपड़ा डाला, ऊपर से फंदा कसा, कचका खींचा तो देवताओं का सिंहासन डोल गया। डोल करके फांसी के फंदे को फूलों का हार बना दिया। जब फूलों का हार बना तो सिपाहियों को लगा कि अचानक ऐसा कुछ चमत्कार हो गया होगा, एक बार फांसी चढ़ने पर दोबारा नहीं चढ़ाई जाती, लेकिन वारिषेण दोबारा फांसी पर चढ़ाए गए। दोबारा फांसी पर चढ़ाया, फिर वही प्रतिक्रिया, देवताओं ने दोबारा गले में पुष्प की माला डाल दी। सिपाही जाकर के महाराज अभय कुमार से कहते हैं कि आपके पुत्र की देवता रक्षा कर रहे हैं, आपके पुत्र को देवताओं का संरक्षण प्राप्त है, कोई रिद्धि सिद्धि है, हम फांसी में चढ़ाने की कोशिश तो कर रहे हैं, लेकिन कंठ में हार बनकर के एक माला डल जाती है और रस्सी गायब हो जाती है। अभय कुमार बोलते हैं मेरे सामने चलो, मेरे सामने मेरे पुत्र को फांसी में चढ़ाओ, क्योंकि उसने हार चोरी की है और आज्ञा मैंने दे दी। अभय कुमार के सामने भी जब फांसी का फंदा हार बन गया, अभय कुमार को समझ में आया कि वारिषेण ने चोरी नहीं की, इसलिए देवता इसकी रक्षा कर रहे हैं। अब अभय कुमार बोलते हैं युवराज वारिषेण से, बेटा हमसे गलती हो गई निर्णय लेने में, हमसे अपराध हो गया, मैं तुम्हारा पुत्र पिता होने के बावजूद क्षमा प्रार्थी हूं, घर चलो।
उधर वो जो चोर था, वो चोर दूर पेड़ के पीछे खड़े होकर के दृश्य को बार बार देख रहा था। देख रहा था कि कैसे शमशान घाट पे मैं इसको चोरी करके लाया और मैंने महाराज युवराज वारिषेण के सामने वो हार रखा। महाराज ने आज्ञा दे दी। महाराज अभय कुमार वारिषेण से कहते हैं कि वारिषेण घर चलो। घर चल के क्या करूंगा, आपने तो मुझे फांसी दे ही दी। वहां विद्युतचर जो चोर था, जिसके अंदर अंजन गुटका लगा करके अदृश्य होकर के चोरी करने की कला में प्रवीण था, वो दूर से देख रहा है, देख रहा है कि युवराज के सामने हार डाला, महाराज ने फांसी चढ़ाने की आज्ञा दी। फांसी चढ़ाने की देने की आज्ञा के बाद युवराज को फांसी चढ़ाने की कोशिश की, लेकिन हर बार फांसी खुल करके गले में हार बन के लटक गई। विद्युतचर से न रहा गया, विद्युतचर चोर निकल करके बाहर आया। बाहर आकर के महाराज अभय कुमार से कहता है, चोरी उनने नहीं की है, चोरी हमने की है, हमको फांसी पर चढ़ाई। जब ये बात चोर ने सामने आकर के कही, अभय कुमार देखते रह गए। वारिषेण से अभय कुमार ने कहा कि बेटा घर चलो। वारिषेण अब एक ही बात कहते हैं, मैंने संकल्प कर लिया था कि अगर मेरा प्राण बचा तो कभी भी पात्र पे भोजन नहीं करूंगा, अब अंजलि में भोजन करूंगा, ये मेरा संकल्प है, अगर मैं बच गया तो। और मैं बच गया हूं दैव योग से तो आपके घर नहीं जाऊंगा, यहां से सीधे जंगल जाकर के मुनि दीक्षा लूंगा। बड़े लोग, बहुत खूबसूरती है बड़े लोगों के जीवन की, जरा जरा सी बात पे बदला नहीं लेते। छोटे नीच जात के या फिर नीच कुल के या फिर नीच मानसिकता वाले लोग होते हैं, जरा सी बात पे बदले पर उतारू। तुमने हमारी मम्मी को कुछ कह दिया था, हम तुम्हारी जान लेके रहेंगे। नीच लोग हैं जो बदला लेते हैं छोटी छोटी बात। हम उस कुल के लोग हैं कि बड़े बड़े पत्थर बरसा दिए, लेकिन हमारे प्रभु ने प्रतिकार नहीं किया। कला सिखाई गई है जैन धर्म में शुरुआत से, छोटी छोटी बातों का बदला मत लेना, जीवन नर्क हो जाएगा। लेकिन हम जैन कुल के होकर के भी अजैनों जैसा जीवन जीने के आदी हो गए। जरा जरा सी बात पे बदला, जरा जरा सी बात का प्रतिकार, जरा जरा सी बात का विद्रोह, जरा जरा सी बात पर लड़ाइयां, बिल्कुल जरा जरा सी बात पर। जिन बातों की शाम होते होते कोई कीमत नहीं होती, उन बातों के हमने घरों में से निकल करके कोर्ट केस लगा करके न्यायालय का समय बर्बाद करने में लगे। ऊर्जा भी लगाते हैं, पैसा भी लगाते हैं। दो भाई का बीच का विवाद है, मात्र दस फुट की ज़मीन का, दो फुट की ज़मीन का, पाँच फुट की ज़मीन का, एक को भी दया ना आई, चलो छोटे को छोड़ देते हैं। छोटे को दया ना आई कि बड़े भाई ने माता पिता की ज़्यादा सेवा करी है, उसने दर्द ज़्यादा सहा है, उसको छोड़ देते हैं। बराबर की हिस्सेदारी है, लेके रहेंगे चाहे कुछ हो जाए।
ये तो मानसिकता है, ये जैनों की मानसिकता है नहीं बंधु, लेकिन जैनों के घर में भी ऐसे क्रियाकलाप होने लगे हैं। अगर तुम्हारे मन के अंदर थोड़ा भी अपने शब्द के बगल में जो जैन लगाते हो ना, उसकी थोड़ी भी कीमत बची है तो नियम ले लो कि 50 लाख से कम की किसी भी संपत्ति पर किसी भी प्रकार का कोई कोर्ट केस नहीं करेंगे। 80% केस घर के अंदर बैठ करके सॉल्व हो जाएंगे। 50 लाख कोई बड़ी चीज नहीं होती बंधुओं। यहां पर आकर के अजीतनाथ भगवान जी हैं बंधा जी के, पूर्णिमा के दिन एक कलश की स्थापना कर देना धन लाभ के लिए। अगले 3 महीने के अंदर तुम्हारा घर तिजोरी से भर देंगे, ये हमारी गारंटी है, हमारी गारंटी है। महाराज बड़े कॉन्फिडेंस के साथ बोल रहे हैं आप। कॉन्फिडेंस मुझे भगवान ने दिया है। 2 महीने से लगातार सेवा कर रहा हूँ, उनके साथ 24 घंटे रहता हूँ, दिन में रात में मेरे साथ संबंध है। मैं जानता हूँ कि मैं एक बार में बोलता हूँ, भगवान मेरी बात एक बार में सुन लेते हैं। तुम 1000 बार दरवाजा खटखटाओगे, हाथी जैसा बल लगाओगे और हमसे प्रार्थना करेंगे। बंधुओं, दोनों में अंतर है। तुम्हारी भुजाओं की ताकत से हमारी दुआओं की ताकत ज़्यादा तेज है, वो काम करती है। लगे कि छोटी-छोटी बातों में घर के अंदर झगड़ा विवाद मचा के रखा है, भाई भाई का हाथ खींच करके दोनों बंधा जी में 4 जून को आ जाओ, यहीं पर बोलो महाराज हम दोनों के बीच में विवाद था, आपका प्रवचन सुनकर के दोनों मिलकर के कलश रखने आए हैं, आप आशीर्वाद दीजिए, मेरे भाई का घर भी खूब फले और मेरा घर भी खूब फले। ये कोड लगाइए आप बंधा जी के अजीतनाथ भगवान के पास, क्या कोर्ट केस में जाकर के बैठ गए। वहां वारिषेण महाराज, महाराज अभय कुमार वारिषेण से कहते हैं बेटा घर चलो। वारिषेण कहता है कि घर नहीं जाना है, घर में आप मेरे साथ क्या करने वाले थे, थोड़ा सा क्रोध क्या कर देता, मैंने बहुत अच्छे से देख लिया, अब सीधा मुनि बनना है। वो विद्युत चर भी कहता है चलिए महाराज, गलती हमने करी थी, आप तो घर चलिए, मैं तो घर नहीं जाऊंगा। विद्युत चर कहता है महाराज अभय कुमार से, चोरी मैंने की थी, आप मुझे सजा दे दीजिए, नहीं आप मुझे सजा दे दीजिए, फिर सजा देने के बाद जो है मैं भी मुनि बनूंगा। चोर कहता है मैं सजा भोग लूं, क्योंकि सजा याफ्ता मुजरिम साधु नहीं बन सकते। सजा जो जिसने किसी के कर्ज हो, कोई चोरी की हो, डकैती की हो, कोई केस चल रहा हो, वो दिगंबर साधु नहीं बन सकता। तो अपराध था दिमाग में, तो कहा कि मुझे सजा दे दो तो मैं जाकर के मुनि बन जाऊं। अभय कुमार कहते हैं जब मैं अपने पुत्र को नहीं समझा पाया, तुमको क्या सजा दूं, जाओ तुम भी उनके साथ जाके मुनि बन जाओ। तो विद्युत चर चोर ने और महाराज वारिषेण ने, युवराज वारिषेण ने, दोनों ने एक साथ मुनि दीक्षा ले ली, दोनों मुनि बन गए बंधु। दुनिया में गुरुदेव कहते हैं कि सबसे ज्यादा एक चीज के पीछे लड़ना पड़ता है। आप प्रॉपर्टी के पीछे लड़ते हैं, पैसे के पीछे लड़ते हैं, जरा से जमीन, जरा से बाथरूम के पीछे, जरा से भाई भतीजे के पीछे लड़ते हैं। गुरुदेव कहते हैं जीवन में सबसे ज्यादा अपने खिलाफ लड़ना पड़ता है बंधु।
संपत्ति के खिलाफ लड़ने वाले तो एक दिन संपत्ति हार करके छोड़ के चले जाएंगे। अरे नौटंकी बाजो, तुम मुझे खुद बताओ कि जिस संपत्ति के पीछे लड़ रहे हो, टटिया में बांध करके ऊपर ले जाओगे क्या? है 5 एकड़ के खेत के चक्कर में तुमने जिंदगी के 30 साल कोर्ट में लगा दिए। 5 एकड़ के खेत की आधा किलो मिट्टी भी तुम्हारे काम आने वाली नहीं है। लेकिन लड़ना है, लड़ाई तो करनी है महाराज, भाई से ही करनी है। छोटी छोटी बातों पे लड़ाई है। झगड़ा किस बात पे है? 7.5 फुट के मकान में 2 कमरे हमको और चाहिए, कोल्ड केस लगा दिया। क्या लगता है? अच्छा लगता है अपन को? मुझे तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। इसलिए, और दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मुझे गुरु मानते हैं और मेरी बात सुनते हैं और एक बात में सुधार भी करते हैं। उन सब लोगों से कहना चाहता हूं, 50 लाख से कम की प्रॉपर्टी के जितने भी केस हैं चुपचाप वापस ले लो, मेरे पास आ जाओ, मैं आशीर्वाद दूंगा। जितनी संपत्ति कोर्ट से चाहते हो उससे ज़्यादा संपत्ति भगवान के सामने प्रार्थना करने पर स्वयं आपके हाथ में आ जाएगी। भगवान सबको देते हैं और सब देते हैं। जैन दर्शन में साकाम भक्ति भी है और निष्काम भक्ति भी है। मोक्ष पुरुषार्थ के लिए भी भगवान चाहिए और संसार संभालने के लिए भी भगवान का सहारा चाहिए। प्रभु देते हैं ना सब, कोई प्रतिमा नहीं देती होगी, लेकिन अजितनाथ भगवान बंधा जी के तो देते हैं। 4 जून को दुनिया के 10,000 लोग फिर आने वाले हैं, आप भी पधारिएगा। वारिषेण से कहा कि बेटा अभी भी सोच लो। बोले पिताजी सोच चुका, फांसी के फंदे में तो लटक ही गया था, मृत्यु तो निश्चित थी ही, अब जितनी भी लड़ाई करनी है सिर्फ अपने खिलाफ। एक ही चीज सोचना है, अपनी मान कसाय, अपना क्रोध, अपनी माया, अपना झूठ, अपना सत्य, अपना वैभव, अपना बासल, अपनी दया, सब कुछ अपने खिलाफ लड़ना पड़ता है साधु जीवन में। साधु जीवन में किसी और को देख करके कोई प्रतिस्पर्धा नहीं रहती। बगल वाला साधर्मी क्या पुरुषार्थ करता है, किस तरीके से मेहनत करता है, कितने उपवास करता है, किसी दूसरे साधु को प्रतिस्पर्धी तो रहते ही नहीं है। कोई भी मुनि बना है, कोई भी आर्का बनी है, कोई भी छुल्लक बना है, कोई भी आचार बना है, जब तक वो अपने खिलाफ जबरदस्त लड़ाई नहीं लड़ा है, अपने क्रोध को नहीं मारा, अपने मान को नहीं मारा, अपने लोभ को नहीं मारा, अपनी मायाचारी को नहीं मारा, अपने वैमनस्य भाव को नहीं मारा, अपने राग द्वेष को नहीं मारा, अपने मोह अंधकार को नहीं मारा, अपनी हास रति अरति शोक भय जुगुप्सा तीनों वेद के ऊपर जिस साधु ने खुद काम नहीं किया और अपने पुरुषत्व को पुरुष बन के पुरुषत्व में गाफिल हो गया, अगर वेद का उदय आ गया तो साधु भ्रष्ट हो गया, हास्य का उदय आ गया तो साधु भ्रष्ट हो गया। एक अच्छे साधु को सिर्फ अपने खिलाफ लड़ना पड़ता है बंधु, खूब लड़ता है वो, 24 घंटे मेहनत करता है आपके लिए भी और अपने लिए भी, कि किसी भी तरीके से कोई मान आगे ना आ जाए, मायाचारी आगे ना आ जाए, लोभ आगे ना आ जाए, क्रोध सामने ना आ जाए, क्योंकि तपस्वी का सब कुछ आसमान होता है। उसका क्रोध भी आसमान होता है, उसकी मायाचारी भी आसमान होती है, उसका लोभ भी आसमान होता है बंधु। तपस्या की आग में बहुत कुछ मिलता है, लेकिन गलत हाथ में ना आ जाए, इसलिए अच्छे साधुओं का सहारा चाहिए पड़ता है।
कोई महान आचार जब जीवन का अंग बन जाते हैं तो साधु फिर कहीं भी रहे, एक विश्वास और भरोसा रहता है कि गुरुदेव हैं, संभाल लेंगे। उन साधुओं की बड़ी दुर्गति होती है जिनके जीवन से भरोसा उड़ जाता है कि आचार्य मुझको अब क्या संभालेंगे, आचार्य ने तो आशीर्वाद देना भी बंद कर दिया। उनके जीवन में और बड़ी जटिलता और पुरुषार्थ रहता है कि गुरुदेव का सहारा भी ना हो और अपने आप को संभाल के भी रखना हो। सामान्य मुनि से उनका पुरुषार्थ थोड़ा तीव्र होता है बंधु। जमाने में रह करके अपने आप को गुरु की आज्ञा के बिना जमाना, ये बहुत बड़ी बात होती है। कुछ लोग साधु ऐसा भी करिश्मा करके दिखाते हैं जिसकी जरूरत नहीं है, चाहे तो अभिमान को थोड़ा सा मार करके गुरुदेव के चरणों में पहुंच जाएं, गुरुदेव एक मिनट में सबका काम कर देते हैं। अपनी शैली है गुरुदेव की। वहां वो वारिषेण, वारिषेण के साथ विद्युच्चर दोनों मुनि बन गए। वारिषेण घूमते घामते अपने उस गलियों में दोबारा पहुंचे, मुनिचर्या निभाते हुए मित्र के यहाँ आहार हो गया। मित्र के यहाँ आहार हुआ, मित्र बड़ा खुश हुआ कि जिसके साथ गिल्ली डंडा खेलते थे, जिसके साथ थोड़े बहुत घूमा फिरी करते थे, मस्ती मजाक करते थे, आज दिगंबर मुनि बन करके पड़गाहन करने का सौभाग्य मिला। मित्र भी बड़ा गदगद, बड़ा गदगद था, अच्छे से आहार कराए, खूब खुशी हुई, नगर में खूब फल बांटे। साधु होने के बाद ऐसा नहीं कि साधु बस को, उसकी खुशी प्रभावना में जब बढ़ती है, लोगों के घर में कोई नारियल बांटता है, कोई केले बांटता है, कोई संतरे बांटता है, कोई चांदी की माला बांटता है, जिसकी जितनी सामर्थ्य होती है कोई सिक्का बांटता है। साधु का आहार निर्विघ्न संपन्न हो गया। मुझ जैसे पापी का साधु ने आहार ग्रहण कर लिया, वो भी निर्दोष चर्या हो गई। कुछ ना कुछ तो प्रभावना में बांट करके जब लोगों के घर में कुछ बढ़ता है, बतासे बढ़ते थे, कभी प्लेट बढ़ती थी, अब पता नहीं क्या बढ़ता है, अब मैसेज बढ़ता है महाराज, एक फोटो क्लिक करके डाल देते हैं और फिर लोगों की बधाइयाँ, फीडबैक आना शुरू होता है, बहुत बहुत बधाइयाँ हैं, तालियां हैं, अनुमोदना है, ऐसा है वैसा। दुनिया जमाने की, जमाना थोड़ा हाईटेक हो गया है, लेकिन प्रभावना है। पुष्पडाल के यहाँ जब आहार हो गया, पुष्पडाल बहुत शालीनतापूर्वक जो है वारिषेण को छोड़ने के लिए जंगल में गए। वारिषेण ने जैसे संकल्प कर लिया था, पुष्पडाल आ जाएगा तो फिर वापस नहीं जाने दूंगा, लेकिन मोह अंदर है, अपने ऊपर काम किए बिना कोई साधु बनता है तो बड़ी बदनामी हाथ लगती है। पुष्पडाल रास्ते में वारिषेण को बताते रहे, महाराज देखिए ये वही तालाब है जिस पर हम आप प्रतिस्पर्धा करते थे, कीड़ा करते थे। आगे उद्यान मिला, आम का बगीचा मिला। फिर पुष्पडाल ने कहा, महाराज यहाँ के बहुत मीठे आम हैं, बसंत ऋतु में सर्वाधिक आम आम यहीं के खाया करते थे। आगे जाकर के एक बावड़ी मिली, बोले महाराज जी वो प्रसिद्ध बावड़ी है जिसमें आप ऊपर से छलांग लगा करके नीचे कूदते थे और गहराइयों में चले जाते थे। वारिषेण सब कुछ देख रहे थे, मुस्कुरा रहे थे, कमंडल पुष्पडाल के हाथ में था।
जब घनघोर जंगल के बीच पे पुष्पडाल पहुंच गए, वारिषेण पहुंच गए, वारिषेण से पलट करके एक ही कहा, एक ही बात कही बस वारिषेण ने, मित्रता का अच्छे से निर्वहन किया नहीं अभी तुमने। जब तुम्हारे साथ सब कुछ खेल कूदने के बाद मैं साधु बन गया, तुम अभी भी वहीं बैठे हो। हाँ मुनि महाराज, मैं भी यही सोच रहा था कि मैं साधु क्यों ना बन गया, धन्य है आपका जीवन, मुझे भी दीक्षा दे दीजिए। हापाधापी में देखा देखी में दीक्षा ले ली। और कुछ दिन बीते थे, थोड़ी थोड़ी स्मृति आने लगी। मेरी वो पत्नी क्या सोचती होगी उसको बताया तक नहीं मैंने, मैं मुनि बन गया हूँ, एक बार देख तो ले कि दिगंबर रूप कितना प्यारा होता है, पिची कंडल हाथ में उसका पति कैसा दिख रहा है। बार बार इच्छा होती थी, बारिश घुमा के, के बहुत दूर ले गए पुष्पडाल को। वो गांव, वो नगर, वो गलियां, वो चौबारा सब छोड़ छाड़ के नए देश पे पुष्पडाल और वारिषेण दोनों जीवन जीने लगे। निर्दोष चर्या करते थे पुष्पडाल, बिल्कुल निर्दोष चर्या, प्रॉपर समाई करना, सही समय पर आहार में उठना, ध्यान करना, स्वाध्याय करना। मन के अंदर बस एक वो छोटी सी बात थी कि उसका क्या होगा, कैसी है वो। गुरुदेव ने कहा हम लोगों से, पराये के गुण पर मुग्ध होकर के अगर आपने कोई जीवन स्वीकार कर लिया है, ये पराये के गुण की मुग्धता जीवन को बर्बाद कर देती है। हम भी पराये के गुणों पर मुग्ध होकर के घंटों रील्स देखते रहते हैं, क्या टैलेंट है, किस तरीके से छल्ले बनाता है सिगरेट के यहाँ पे हल्ला करके। मुग्ध हैं दूसरों के गुण को देख करके। दूसरों के गुणों को देखने से तुम्हारे जीवन में गुण आने वाले नहीं है, कोई नंबर मिलने वाला नहीं है। कोई साधु उग्र तपस्वी है, कोई साधु प्रभावक है, कोई साधु प्रवचनकार है, उसके प्रवचन सुन लेने से तुम प्रवचनकार नहीं बन जाओगे, ध्यान रखना। उसको सुन करके कुछ इंप्लीमेंट करना पड़ता है। पराये गुण की मुग्धता भी बड़ी दोषकारक है। या हम इतने मुग्ध जीव हैं कि अपने जीवन में कुछ सुधार नहीं करना चाहते, सिर्फ दूसरे के गुण को देख करके मुग्ध हैं। तेंदुलकर के शॉट देख करके, विराट कोहली का चेहरा देख करके, अनुष्का शेट्टी का क्या चेहरा देख करके, अरे क्या दिखती है, पराये गुण पे मुग्ध हो गए। अपने चेहरे के दाग देखो भाई, उनके चेहरे की लालिमा मत देखो, उनको देखने से तुम्हारे जीवन में कछु नहीं बदलवे वालो है, तुम्हें तो नर्दई साफ करने आए। हाँ महाराज, आप बात तो ठीक कह रहे हैं, लेकिन थोड़ा भी समय मिलता है तो पराये गुण में मुग्धता चली ही जाती है, <clears throat> कुछ होता जाता नहीं। पुष्पडाल वारिषेण के साथ 11 वर्ष से ज्यादा निकल गया। एक दिन वारिषेण ने कहा, बहुत दिन हो गए हैं, सोचते हैं एक बार पुनः अपने उस मगध के साम्राज्य में घूम करके आए, चलते क्या पुष्पडाल जी? पुष्पडाल ने कहा, महाराज हम भी सोच रहे थे एक बार मगध का साम्राज्य दोबारा देख लिया जाए।
इस बार के विहार में बड़ा आश्चर्य था कि पुष्पडाल आगे चलते थे और वारिषेण पीछे। हर बार वारिषेण आगे चलते थे, पुष्पडाल पीछे हो जाते थे। इस बार पुष्पडाल जब आगे आगे चलते रहे, वारिषेण ने पकड़ लिया। पुष्पडाल से पूछते हैं कि कुछ जल्दी दिखाई दे रही है, क्या बात है? बोले महाराज, जब आप मगध लेके जा रहे हैं और आप मेरे आचार्य हैं, गुरु हैं, तो मन का भाव कह ही देता हूं। बरसों से सारी चर्या करने के बाद भी वो जो मेरी स्त्री थी जिसका नाम सुदत्ती था, सुदत्ती नाम भी इसलिए पड़ गया कि उसकी दंत पंक्तियां बहुत खूबसूरत दिखाई देती थी, तो माता पिता ने उसका नाम सुदत्ती रख दिया। सुदत्ती वो कैसी होगी? वारिषेण को लगा कि अभी स्थितिकरण और उपगुहन की अत्यंत आवश्यकता है। सीधे चेलना रानी के पास, जो उनकी माँ थी, एक संदेशा पहुंचा दिया, हम अंतःपुर में आ रहे हैं। महारानी चेलना हृदय में कांप गई। बेटा साधु बनने के बाद घर वापस लौटता है, सबसे पहले माता पिता का हृदय अंदर से कांप जाता है। इसको ऐसा क्या हो गया कि बीसों साल चर्या में प्रवीण होने के बाद और महानतम आचार होने के बाद घर आ रहा है, और घर में भी कहता है कि स्त्रियों को पूरा तैयार करके रखना। सोलह की सोलह राजकुमारियां बड़े बड़े घरों की, उनको तैयार करके, अच्छा रूप सौंदर्यवती थी, तैयार करके रखिएगा, आ रहा हूं मैं। चेलना सोचती है, मेरे किस जन्म का पाप उदय में आया है, पुत्र वापस घर आकर के अपनी स्त्रियों को देखना चाहता है, क्या हो गया इसको, क्या करे इसके साथ। थोड़ा सा गंभीरता बढ़ी, चेलना ने दो आसन लगवा दिए, एक शुद्ध काष्ठ का एक आसन लगाया लकड़ी का, और दूसरा एक राज सिंहासन चांदी सोने का चमचमाता हुआ, दोनों लगा करके बैठा दिए। महाराज का आना हुआ। चेलना पूरे समय हाथ जोड़ करके बस एक प्रार्थना है कि भगवान बचा के रखना, बचा के रखना, बचा के रखना। वारिषेण जैसे ही सामने आए, सामने आकर के वारिषेण के सामने चेलना ने कहा, धन्य है मुनि महाराज, आपके इस रूप सौंदर्य को देख करके इस चेलना की आंखें पवित्र हुई, आपके चरणों में बारंबार नमस्कार है। पुत्र के प्रति ऐसी भक्ति, आशीर्वाद दिया वारिषेण ने चेलना को, और शुद्ध काष्ठ के सिंहासन पर जाकर के चुपचाप बैठ गए। चेलना की आंख से आंसू बहा और अपने अरिष्ट नेमीनाथ भगवान के चरणों में बार बार प्रणाम करते हुए चेलना ने कहा कि भगवान धन्य है आपकी कृपा, मेरा पुत्र निर्दोष है, आज भी निर्दोष है, क्योंकि उसने आसन शुद्ध पकड़ लिया। साथ में आया पुष्पडाल मुनि था, सोने के सिंहासन में पहली बार में चढ़ गया। बैठने के स्थान तो लकड़ी का था, पीछे बढ़िया ताम झाम लगा करके चेलना ने तैयारी कर दी थी। देखते हैं किसको क्या पसंद है। चेलना एक मिनट में ताड़ गई कि पुष्पडाल के मन के अंदर अभी स्थितिकरण की आवश्यकता है।
तुरंत संकेत दिया, मुनि महाराज पाद प्रक्षालन की आज्ञा मिले। महाराज ने वीर अपने वारिषेण मुनि महाराज ने दोनों पाद पंकज आगे किए और चेलना ने सोने के लोटे से महाराज के चरणों पर जल की धारा छोड़ दी। गंधोदक माथे पर लगाया और अपने आप को धन्य धन्य कहते हुए अपनी अंतःपुर में सारी बधुओं को बोला कि सारी बधुएं सामने आकर के महाराज को नमस्कार करें। जब बधुएं आई तो उनका अर्ध घूंघट दिखाई दे रहा था, यहां तक का ब्रह्मरंध्र तक पल्लू खुला हुआ था और सारी की सारी यौवनवती सुकुमारी कन्याएं सामने आकर के खड़ी हुई। पुष्पडाल वारिषेण की आंखें मिली। वारिषेण पुष्पडाल से कहते हैं, पुष्पडाल ये मेरी पूर्व की पत्नियां हैं जो तुम्हें नमस्कार कर रही हैं, इनको आशीर्वाद दो। महाराज आशीर्वाद दो इनको। जब इतना प्यार से वारिषेण ने पुष्पडाल से कहा, पुष्पडाल ने एक एक को बहुत अच्छे से देखा और देखते में बस यही लगा कि इतना सौंदर्य होने के बावजूद वारिषेण मुनि महाराज कैसे मुनि महाराज बन गए। क्या छोड़ा है वो इनके चेहरे पर दिखाई दे रहा है। किस तरीके का वैराग्य होगा इनके घर के अंदर, इनके मन के अंदर किस तरीके की साधना की शक्तियां होंगी कि इतना सौंदर्यवती, इतनी सारी यौवनवती राजकुमारियों को इन्होंने एक बार में छोड़ दिया। और उसी समय वारिषेण मुनि महाराज ने सुदत्ती को भी बुला लिया। सैनिकों से कहा कि जाओ, सुदत्ती जहां है, जिस कंडीशन पे है, जैसी स्थिति पे है, उठा करके यहीं पे ले आओ। सुदत्ती जब वहां से यहां आई, सुदत्ती अपने घर में आंगन में घास काट रही थी। साड़ी थोड़ी सी कमर में चढ़ी हुई थी, मिट्टी से सने पैर थे, हाथ में टंगिया पकड़ी हुई थी, बाल बिखरे हुए थे, एक मुंह पर थोड़ा सा मिट्टी फंसी हुई थी और ओंठ बिल्कुल सूखे थे, मोटा मोटा शरीर था, मोटे मोटे कान और मोटी मोटी नाक। उन सारी की सारी राजकुमारियों के बीच में सुदत्ती को एक सिंहासन दे दिया। सुदत्ती बैठो। पुष्पडाल की तरफ देख करके बोलते हैं, आज से ये सब आपकी सेवा करेंगी, सब। पुष्पडाल आंख से आंसू बहाते हुए अंदर ही अंदर उस भाव को संभालने की कोशिश कर रहे हैं, किस चीज के पीछे पगलापंती में लग गया। एक स्त्री के चक्कर में जिंदगी की साधा के साधना के अप्रतिम बारह साल बर्बाद कर दिए। बारह साल की सामायिक, बारह साल का एकासन, बारह साल की उपवास, बारह साल का केश लोंच, बारह साल का नग्न विहार, बारह साल की उग्र गर्मी, बारह वर्षों की वो कठिन शीत की रात जो बिना चटाई के मैंने गुजार दी, लेकिन मन के अंदर से वो स्त्री ना गई, बर्बाद हो गया। अपनी बात को सोचते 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 पुष्पडाल इतना रोए इतना रोए, उनका एक एक आंसू उठ करके उन्हीं की जंघा पर गिरने लगा।
आंख बंद थी पुष्पडाल की, वारिषेण पुष्पडाल का चेहरा देख रहे, वहां चेलना आंख से द्रवित होकर के बारंबार पुष्पडाल मुनि महाराज को खड़े होती, फिर नमस्कार करती, फिर खड़ी होती, फिर नमस्कार करती। अपन तो एक बार भी हेलो हाय करते हैं बस भगवान से, आधा झुके नमस्कार किया चला गया। लेकिन जैन शासन कहता है कि दिगंबर जैन प्रतिमा मिल जाए तो कम से कम तीन बार खड़े होना चाहिए और तीन बार बैठ करके नमस्कार करना चाहिए। साधु मिले तो ऐसा नहीं कि एक बार नमोस्तु महाराज जी, नमोस्तु महाराज जी, हम बंबई से आए हैं, गधे, ऐसा होता है क्या नमस्कार? नमस्कार कैसा होता है? साधु दिख गया, दष्टम जिनेन्द्राणाम भव संताप कुंजरम। जब आप वो कहते हैं हजारों पापों को सतता भेद माया थी, उनके दर्शन करने से पाप के हजारों टुकड़े हो गए भगवान। एक बार नमोस्तु किया बैठ करके, फिर खड़े हुए, फिर बैठ करके नमोस्तु किया, फिर खड़े हुए, फिर बैठ करके नमोस्तु किया, फिर खड़े हुए, फिर नमोस्तु किया, फिर खड़े होकर के किनारे खड़े हो गए। फिर पूछा, भगवान रत्नत्रय कुशल तो है, आपको साता तो है, किसी चीज की प्रतिकूलता तो नहीं है। ये ये क्रियाकलाप, ये जैन दर्शन में साधु की और देव की आराधना विधि है बंधु। चेलना पुष्पडाल स्वामी के बहते हुए आंसू को देखते हुए बार बार खड़ी होती, नमोस्तु करती, बड़े बार खड़ी होती, नमोस्तु करती। और जैसे ही चेलना को देखा कि मेरी सास जो है वो बार बार पुष्पडाल, वारिषेण मुनि तो किनारे खड़े हो गए, वारिषेण मुनि ने अपना काम कर लिया, वो जो चाहते थे उस चरम तक, स्थितिकरण की चरम सीमा तक पुष्पडाल को सिंहासन पर बैठा दिया वारिषेण मुनि महाराज ने। अब काम बचा था चेलना का। चेलना बार बार रोते हुए नमस्कार, धन्य है मुनि महाराज, बारह साल से आप इस तरीके की कठोरतम साधना कर रहे हैं। जबकि चेलना समझ रही है स्थितिकरण आवश्यक है, इनका मन अपनी सुदत्ती नाम की स्त्री पर मुग्ध है। बार बार चेलना बस एक ही बात कहती, हे मुनि महाराज, आपके दर्शन करके मेरी सारी बहुएं कृतकृत्य हो गईं। बहुओं ने देखा कि सासू माँ जो है वो पुष्पडाल मुनि महाराज को नमस्कार कर रही हैं। बहुओं ने भी बार बार खड़े होकर के बैठ करके फिर खड़ी होती, फिर पांचांग बैठती, माथा जमीन से टिकाती, थोड़ा सा रगड़ती, माथे का तिलक जमीन में छपने लगा। पुष्पडाल ने देखा कि इतने बड़े राजघराने की कन्याएं, महाराज वारिषेण की स्त्रियां और मुझ जैसे पापी पुष्पडाल को बार बार नमोस्तु कर रही हैं। खड़े होकर के बस एक बार वारिषेण से कहते हैं, स्वामी जंगल चलिए, ये राजमहल अपने किसी काम का नहीं।
जब ऐसी व्यवस्था बना दी, जब पुष्पडाल ने खुद वारिसेन मुनि महाराज से कहा कि स्वामी इस राजमहल में अपना काम नहीं है, आज वारिसेन को इस बात की खुशी है कि जिसको 12 साल पहले दीक्षा दी थी, आज उसके अंदर मुनि पना उतर गया। हम व्यक्ति की पूजा करते हैं, लेकिन गुरुदेव कहते हैं मैंने हमेशा किसी के व्यक्तित्व की पूजा करी है, और उन व्यक्तित्व की पूजा करने में महारथी बड़े-बड़े आचार्यों का सहयोग रहा है। इस वर्तमान पंचम काल में आचार्य शांति सागर जी महाराज, आचार्य वीर सागर जी महाराज, आचार्य शिव सागर जी महाराज, दादा गुरु आचार्य ज्ञान सागर जी महाराज, जिस तरीके से जिन शासन को संभालते हुए ला करके गुरुदेव श्री विद्यासागर जी महाराज के हाथों पे सौंपा और सौंप करके चले नहीं गए, ऊपर खड़े होकर के आज भी देखते होंगे कि जिन शासन का वो पुरोधा अरिहंत के बाद सर्वाधिक किसी के पास शक्ति है तो आचार्य भगवंत गुरुदेव श्री विद्यासागर जी महाराज के पास है। अरिहंतों के बाद किसी का इस सृष्टि पर जैन शासन पर जलवा है तो गुरुदेव श्री विद्यासागर जी महाराज का है। अरिहंतों के बाद देवता किसी और की पूजा करते हैं, किसी और का कोई अदृश्य समोषण लगता है तो गुरुदेव श्री विद्यासागर जी मुनि महाराज का लगता है। बंधुओं, देवता आज भी रात में उनकी वैयवत्ती करने के लिए उग्र तपती गर्मियों में भी आप देखिएगा, जहां वो बैठे हैं वहां रात को ठंडी हवाएं चलती हैं। बंधुओं, ये उनकी साधना का अदृश्य परिणाम सबके सामने दिखाई देता है। कहीं पर भी कितना भी तेज क्यों ना दिखाई देता हो, रात को 12 बजे जहां गुरुदेव सोते हैं वहां जाकर के देखिएगा, बिल्कुल ठंडी बयार धीरे धीरे चलती है। अगर ठंडी बयार नहीं चलती बंधुओं तो खड़े हुए शावक पूरी रात खड़े रहते हैं। क्यों? सदी के इतने बड़े महानतम आचार्य आधा एक घंटे के लिए लेटे हैं, हम थोड़ी हवा ही कर दें, सौभाग्य रहता है लोगों का। रात में भी लाइनें लगती हैं क्योंकि वो दरवाजे को बंद करके तो रहते नहीं। रात में भी लाइनें लगाते हैं लोग कि मैं इतने महानतम आचार्य लेटे हैं, अंधेरे में कुछ दिखाई नहीं देता, बस एक हल्का सा गमछा लेकर के ऐसी रात में हवा करते करते लोग पूरी रात बैयावस्ती करके चले जाते हैं। बंधुओं, ये जैन शासन की खूबसूरती है। पुष्पडाल कहते हैं वारिषेण से, महाराज चलो ना जंगल, यहां पर अब रहने की इच्छा नहीं होती। वारिषेण मुनि महाराज सोच रहे थे, कुछ देर पहले तक तो सुदत्ती दिमाग में कितनी घुसी हुई थी कि 12 साल से एकमात्र प्रतिक्रमण करे तो आंख बंद करके सुदत्ती याद आती, आहार करते में कोई स्त्री कुछ दान दे तो उसका हाथ को देख करके सुदत्ती याद आती, कोई भोजन करे तो भोजन में कोई चीज अच्छी लगे तो सुदत्ती याद आती।
कि मेरी स्त्री कितना प्यारा बनाती थी। वारिषेण को आज इस बात की खुशी है कि जिसको साधु बनाया था आज साधुपना उसके अंदर उतर गया। कुछ आम ऐसे होते हैं कि आम के आकार के तो होते हैं लेकिन खट्टा मीठा पन नहीं रहता बंधु। बड़ा खरता है उनको खरीदना। खट्टा सोच के खरीदा था, खट्टा नहीं निकला। मीठा आम को मीठा सोच के खरीदो और मीठा ना निकले तो दिमाग खराब। कितना पीला पीला सोच करके खरीदा था कि अरे इतना दिख रहा है, मुंह में खाएंगे तो गजब का स्वाद आएगा। और जब आम को मुंह में रखा तो ना मीठा हो पाया ना खट्टा हो पाया, खटमिट्टा खटमिट्टा लगा। दिमाग पूरा, कितनी गर्मी है, कितनी ठंडी है, कितनी कैसा है, ये सब कुछ नहीं दिखाई देता वैरागी को। वैरागी को सब में आनंद आता है। पुष्पडाल ने वारिषेण से कहा, भगवान आज्ञा हो तो जंगल चले। और वारिषेण मुनि महाराज पुष्पडाल का हाथ पकड़ के और जंगल को ले गए। आज की सामायिक पुष्पडाल की लाजवाब थी। वारिषेण महाराज ने पुष्पडाल की जब उस सामायिक को करते हुए देखा, देखा तीन घंटे से ऊपर का समय निकल गया है और पुष्पडाल के चेहरे की मुस्कुराहट कम नहीं है, उग्र गर्मी पड़ रही है, पूरे शरीर से पसीना बह रहा है। वारिषेण मुनि महाराज आकर के पुष्पडाल की तीन परिक्रमा लगा गए और इस बात की खुशी हुई। बड़े-बड़े आचार्यों को भी बड़ा अच्छा लगता है बंधुओं जब उनका शिष्य अप्रतिम चर्या करता है। बड़े-बड़े आचार्यों का भी मन करता है कि साधु मैंने ही बनाया है, मेरी ही मूर्ति है। जैसे खुद कोई गणेश की मूर्ति बनाए, दुर्गा की मूर्ति बनाए, किसी और का विग्रह बनाए और कलाकार खुद अपनी मूर्ति पर मुग्ध हो जाए, ऐसे आचार्य भी अपनी बनाए हुए शिष्यों पर मुग्ध हो जाते हैं और सोचते हैं कितनी उत्कृष्टतम चर्या करता है, एक बार मैं भी इसकी परिक्रमा लगा करके अपने आप को धन्य धन्य कर लूं। और पुष्पडाल की वारिषेण मुनि महाराज ने अच्छी परिक्रमा लगाई और अंतःकरण से उनको नमोस्तु किया और भगवान को प्रणाम किया कि भगवान उपगुहन और स्थितिकरण में आज का दिन सार्थक हो गया, उन स्त्रियों का जीवन भी सार्थक हो गया, उन सोलह कन्याओं को भी लगा कि मेरा सौंदर्य किसी के स्थितिकरण के काम आ गया। क्या सौंदर्य हमेशा किसी को वासना ग्रस्त करने के काम आता है? ऐसा नहीं। जब अत्यधिक सौंदर्य के साथ आप आहार दान देते हैं, अत्यधिक सौंदर्य वाली महिलाएं मंदिर में जाकर की निर्दोष भाव से दान देती हैं, त्याग करती हैं, द्रव्य चढ़ाती हैं, पूजा करती हैं, तो आपकी की गई भक्ति से भी कई लोगों को सम्यक दर्शन हो जाता है। कई लोगों को लगता है देखो तो बड़े घर की स्त्री है, हाथ में हीरे की अंगूठी और कंगन चमक रहे हैं, कितना सोने चांदी का गजब का व्यापार होता है, बड़े घराने के बहुएं पैदल आती हैं भगवान की पूजा करने के लिए चांदी के बर्तन लेकर के और पूरी चांदी की द्रव्य चढ़ा करके रोज चली जाती हैं। आपकी उस स्त्रियों को, उस चर्या को देख करके भी पुरुष को सम्यक दर्शन की प्राप्ति हो सकती है बंधु।
देखना है कि हमने कभी किसी के शुभ में निमित्त बने कि नहीं, कि हमारा सौंदर्य लोगों को वासनाग्रस्त करने के लिए तो कई बार काम आया होगा। घर के अंदर जब चेहरों पर पाउडर लगाया जाता है, यही सोच करके तो लगाया जाता है कि कोई मुझे देखेगा, लेकिन कभी ये सोच करके तैयार हो करके देखिएगा कि आज इस सौंदर्य को देख करके किसी को सम्यक दर्शन की प्राप्ति हो जाए। मंदिर के अंदर जा करके ऐसी समायिक करूंगी कि लोगों को समायिक के प्रति श्रद्धा पैदा हो जाए, गुरु की ऐसी भक्ति करूंगी कि लोगों को गुरुओं के प्रति, धर्म के प्रति आस्था पैदा हो जाए। तब लगेगा ये सौंदर्य सिर्फ वासना के काम नहीं, किसी के हृदय में उपासना पैदा करने के काम भी आ गया। क्या गजब का है, क्या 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 खूबसूरती है दर्शन की, कि हम चाहें तो हमारे पास प्राप्त हुई वस्तु से हम दुनिया में बगल वाले को तो प्रभावित करके उसका मन तो बदल ही सकते हैं ना। हम दुनिया भर के लिए प्रभावक नहीं बन सकते हैं, कोई बात नहीं, अपने घर में तो प्रभावना कर सकते हैं, अपने रिश्तेदारों के बीच में तो प्रभावना कर सकते हैं ना। अपरिचित के बीच में प्रभावना करना बहुत दुरूह काम होता है। उसके लिए साधना की भट्टी पर घंटों नहीं बरसों तपना पड़ता है साधकों को। जब आवाज में दम आती है कि प्रवचन घर के अंदर बैठ करके सुनते हो और पैदल गर्मी में यहाँ तक चले आते हो, इसके लिए तो साधना के शिखर तक पहुंचना पड़ता है गुरु का साथ लेकर के। लेकिन अपने परिवार को प्रभावित करना, अपने रिश्तेदारों के बीच में धर्म की स्थापना करना, अरे किसी एक निर्जन मरते हुए फूल के बीच में अगर हमने देव शास्त्र गुरु की स्थापना कर दी, किसी को श्रद्धावान बना दिया, किसी को पुण्य करने के लिए प्रेरित कर दिया, हमारे कहने से अगर कोई व्यक्ति मंदिर में आकर के पूजा करने लगा, तुम भी बड़े-बड़े आचार्यों जैसे प्रभावक कहलाओगे बंधु। ये प्रभावना जो वारिषेण महाराज ने करी, ये प्रभावना जो महाराज पुष्पडाल के मन के अंदर पैदा हुई और उनकी समायिक को देख करके वारिषेण मुनि महाराज भी अपने शिष्य की तीन परिक्रमा लगा करके अपने आप को धन्य धन कर सके। आपकी उन वृत्तियों की, महावृत्तियों की, साधु भगवंतों की, साध्वी भगवंतों की ऐसी अप्रतिम चर्या हो, किसी के घर में रोटी खाने जाए कोई आर्यिका, तो उस स्त्री को यह भाव पैदा हो कि दूसरे के घर की बेटी हमारे घर के अंदर इतना शुद्ध सात्विक भोजन करके चुपचाप चली गई, काश हमारी बेटी होती किसी घर में जाती तो मेरी भी छाती थोड़ी और चौड़ी हो जाती। इसको प्रभावना कहते हैं। इस प्रभावना में आज भी हजारों संतानें बड़े घरों की निकल करके पुरुषार्थ कर रही हैं बंधु। आप अपनी संतानों को मुनि, आर्यिका, ब्रह्मचारिणियां, ब्रह्मचारी मत बनाइए, लेकिन अपने सौंदर्य का, अपनी शक्ति का प्रयोग करिए।
सौंदर्य का, शक्ति का, भावनाओं का, अपने द्रव्य का प्रयोग करके आप किसी बगल वाले पड़ोसी को या फिर बगल में रहने वाले रिश्तेदार को या घर के किसी एक व्यक्ति को अगर धार्मिक बना पाए तो भी अपने आप को आचार्य जैसे प्रभावक समझिएगा। उपगुहन और स्थितिकरण करने का प्रयास करिएगा बंधुओं। घर के अंदर जब कोई बात फैलने लगती है, कुछ गंदगी, कुछ गंध उठने लगती है, उसको घर के अंदर दबाने में सार्थकता है। पड़ोसी के घर के अंदर जा कर के बताने में क्या बड़ी जेठानी चली गई, पड़ोसी कहाँ मिलबे के बहाने, अरे बस देवरानी की लड़कियां बिल्कुल नहीं माने, उनको कितनी बार मना करी है लड़कन के साथ मत घूमे करो, लेकिन भाई घूमत। घर का आदमी, घर की बेटी पड़ोसी में जाकर के बोल आया, शर्म नहीं आई तुमको थोड़ी सी भी? स्त्री होकर के और स्त्री के स्वभाव को समझने के बाद भी दूसरी स्त्री के कान में अपने घर की कन्या की बुराई करके चली आई। अपने घर का पाप, दो बहनें इकट्ठी हो गई, दो मौसी मौसी इकट्ठी हो गई, भाई तुम्हारे घर में, हमारे घर में तो बहुत अच्छे हो, लेकिन हमारे घर में जेठ बहुत परेशान करत हैं, उन्हें खाबे खिलाने सुबह से लेकर रात तक चाहिए, गधा के जैसे चरत रहे, बाई परेशान हो गए, नहीं करो सो दिक्कत है, छोटे आए ना करने पड़त है। ऐसा कह करके आप अपने घर की बदनामी खुद करते हैं बंधु। इस अपने घर की बदनामी को करने से बचिएगा। गुरुओं के पास भी अपने घर की इस तरीके की बदनामी करने को बचिएगा बंधु। जब दर्द असहनीय हो जाए, आंख से कुछ दो बूंद साधु के सामने टपका करके बस इतना बोलना पड़ता है, महाराज आशीर्वाद दो ना और थोड़ा सामर्थ्य बढ़ जाए। बात नहीं बतानी है, सिर्फ आशीर्वाद की अपेक्षा करना है। गुरु तो इतने प्रवीण होते हैं, जरा सी बात में समझ जाते हैं कि तुम्हारे अंतर्मन के अंदर क्या चल रहा है, और वो जब आपके लिए प्रार्थना करेंगे निश्चित आपका जीवन स्वर्ग बनेगा। आप किसी के लिए उपगुहन और स्थिरीकरण का अंग बन पाएं, इन्हीं भावनाओं के साथ शब्दों को विराम देता हूं। भगवंत गुरुदेव श्री विद्यासागर जी मुनि महाराज की।